नमस्कार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। कौशिक नाम का एक ब्राह्मण था। वह कोढ़ से पीड़ित था। सब उसे छोड़कर चले गए थे, लेकिन उसकी पत्नी शैब्या उसको देवता की तरह पूजती थी। एक दिन वह अपने पति को वैश्या के पास ले गई। पतिव्रता शैब्या की कथा का पद्म पुराण में विस्तार से वर्णन मिलता है। हिंदू पौराणिक ग्रंथ के अनुसार बहुत समय पहले प्रतिष्ठानपुर नामक नगर में कौशिक नाम का एक ब्राह्मण रहता था, जो कोढ़ से पीड़ित था। उसके सभी रिश्तेदार उसे छोड़कर चले गए थे, लेकिन उसकी पत्नी शैब्या उसको देवता की तरह पूजती थी। कौशिक बहुत क्रोधी स्वभाव का था। वह शैब्या का अपमान करता था, लेकिन वह सुनती रहती थी। कौशिक ने शैब्या से एक दिन कहा, कुछ दिन पहले यहाँ पर मैंने एक सुंदर वैश्या को जाते देखा था, क्या मुझे तुम उसके पास ले चलोगे? यह सुनकर भी शैब्या को क्रोध नहीं आया, बल्कि पहले वह स्वयं वैश्या के घर गई। वैश्या ने शैब्या से कहा कि आधी रात को अपने पति को मेरे घर ले आना। यह सब सुनकर शैब्या अपने घर लौट आई। शैब्या रात के समय अपने पति को कंधे पर उठाकर वैश्या के घर चल पड़ी। रास्ते में उसने देखा कि मार्ग में एक सूली थी, जिस पर चोरी के संदेह में मांडव ऋषि को उस पर चढ़ा दिया था। ऋषि अपनी मंत्र शक्ति से बच सकते थे, किंतु वह बचपन में चींटियों को कांटे चुभोया करते थे। वह ये जानते थे कि यह सजा उन्हें उसी के फलस्वरूप मिली है। वहां बहुत अंधेरा था, जिसके कारण शैब्या के पति का पैर सूली से लग गया, जिससे वह सूली हिलने लगी और ऋषि का दर्द और बढ़ गया। तब ऋषि ने श्राप दिया कि जिसने भी इस सूली को हिलाया है उसकी मृत्यु सूर्य उदय होने से पहले हो जाए। शैब्या बोली, हे ऋषि, अनजाने में मेरे पति का पैर सूली से लग गया है, कृपया आप श्राप वापस ले लें। तब ऋषि ने अपना श्राप वापस लेने से मना कर दिया। तब शैब्या बोली, ऋषिवर, आप श्राप वापस ले लें, नहीं तो कल सूर्य ही उदय नहीं होगा। इतना सब कहकर वह अपने पति को वैश्या के घर की तरफ ले जाने लगी। पतिव्रता शैब्या के वचन के कारण सूर्य उदय नहीं हुआ। कई दिनों तक ऐसा चलता रहा। चारों ओर तबाही का मंजर था। यह देखकर सभी देवता ब्रह्मा जी के पास गए। तब ब्रह्मा जी ने कहा कि शैब्या ही इस समस्या का निवारण कर सकती है। तब सारे देवता मिलके शैब्या के पास गए। तब ब्रह्मा जी को शैब्या ने बताया कि अगर सूर्य उदय हुआ तो उसके पति की मृत्यु हो जाएगी।
तब ब्रह्मा जी ने कहा, तुम अपना वचन वापस ले लो, मैं तुम्हारे पति को पुनः जीवित कर दूंगा। और शैब्या ने ऐसा ही किया और अपने पति के प्राणों को बचा लिया। कौशिक जब स्वस्थ हुआ तो उसे अपनी की गई गलती का एहसास हुआ। इस प्रकार दोनों दंपत्ति सुखपूर्वक रहने लगे। ऐसी थी पतिव्रता भारतीय नारी शैब्या। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। धन्यवाद।